राधे राधे दोस्तों, कुक विद उपासना मिश्रा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली आलू और हरे मटर की घुघरी बनाएँगे। ये ज़्यादातर यूपी में ही बनाई जाती है। इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आलू और मटर की घुघरी बनाने के लिए हमने तीन मीडियम साइज़ के आलू को छील के कट करके धो लिया है। साथ ही हमने यहाँ पे दो कप फ्रेश हरी मटर लिया है। आप फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है। हमने कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल गरम हो गया है। हम इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, कद्दूकस की हुई थोड़ी सी अदरक डालेंगे, बारीक कट की हुई दो हरी मिर्च डालेंगे। आप हरी मिर्च कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लो फ्लेम पे हल्का सा भूनेंगे। अब हम इसमें आलू डालेंगे और तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए भूनेंगे। तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें हरी मटर डालेंगे, मिला लेंगे। और ढक के पाँच से छः मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएँगे। पाँच से छः मिनट हो गए हैं, हम इसे चला लेंगे। हम इसे फिर से ढक के पकाएँगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे, मिला लेंगे। आप चाट मसाला की जगह अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से मिलाते हुए एक मिनट के लिए पकाएँगे।
हमारी आलू और हरे मटर की घुघरी बनके तैयार है। अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए, हमारी आलू और हरे मटर की घुघरी बनके तैयार है। आप इसे सुबह के नाश्ते में बनाइए, ये बहुत टेस्टी लगती है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। राधे राधे।